हर जलते दिए तले अंधेरा होता है, हर रात के पीछे एक सवेरा होता है। लोग डर जाते हैं मुश्किलों को देखकर, पर हर मुश्किल के पीछे सफलता का सवेरा होता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 8 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह के current affairs की वीडियोस मिलती रहे। यदि वीडियो आपके लिए एग्जाम के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह बढ़ाएं और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके जल्दी से शेयर कर दीजिए आपके फ्रेंड्स के साथ, जो भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। दोस्तों एक एक क्वेश्चन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर वर्ष कब अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है ये सात दिसंबर को, ठीक है, सेवन दिसंबर को, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपको बता दें इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों, देश में जो है सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना, ठीक है। आपको बता दें कि 2018 के लिए इस दिन का विषय क्या है याद रखिएगा, इसका थीम याद रखिएगा, working together to ensure no country is left behind, ठीक है। इसका विषय याद रखिएगा इस बार का, working together to ensure no country is left behind, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सात दिसंबर को, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में आज का टारगेट लाइक्स है पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट इस वीडियो को टारगेट पूरा करें। कल आप लोगों ने काफ़ी लेट किया था, यदि वीडियो आपको पसंद आए, आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल है, प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर कर दिया करें। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा देश अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लग्जमबर्ग, ठीक है। देखिए आपको बता दें लग्जमबर्ग जो है दोस्तों अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, पहली कंट्री बन गया है ये। और आपको बता दें कि 2019 में ट्रेन, ट्रॉम और बसों पर किराए को हटा देगा, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों लग्जमबर्ग सरकार ने 20 वर्ष से कम उम्र के प्रत्येक व्यक्ति के लिए सार्वजनिक परिवहन निःशुल्क कर दिया था, ठीक है, 2018 में किया था ये। आपको बता दें कि लग्जमबर्ग की राजधानी क्या है, लग्जमबर्ग सिटी है और इसकी मुद्रा है यूरो। लग्जमबर्ग की कैपिटल क्या है, लग्जमबर्ग सिटी और करेंसी है यूरो। जेवियर बेटेल लग्जमबर्ग के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। वर्तमान पीएम कौन है, जेवियर बेटेल वर्तमान प्राइम मिनिस्टर हैं। तो कौन सा देश अपने सभी सार्वजनिक परिवहन को निःशुल्क करने वाला दुनिया का पहला देश बन जाएगा? ये बन जाएगा दोस्तों लग्जमबर्ग, जरूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस नदी पर शाहपुर कंडी बांध परियोजना के कार्यान्वयन को मंजूरी दे दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी रावी नदी, ठीक है। देखिए दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पंजाब में रावी नदी पर शाहपुर कंडी बांध परियोजना के कार्यान्वयन को मंजूरी दे दी है, ठीक है। इस परियोजना के कार्यान्वयन से रावी नदी के पानी को पानी की जो बर्बादी उसको बर्बादी को कम करने में मदद मिलेगी, ठीक है। आपको बता दें कि इस परियोजना के पूरा होने पर पंजाब में पाँच हज़ार हेक्टेयर और जम्मू कश्मीर में बत्तीस हज़ार एक सौ तिहत्तर हेक्टेयर की अतिरिक्त सिंचाई क्षमता उपलब्ध हो जाएगी। यह परियोजना दोस्तों जून 2022 तक पूरी की जाएगी, ठीक है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस नदी पर शाहपुर कंडी बाँध परियोजना के कार्यान्वयन को मंजूरी दे दी है? रावी नदी। दोस्तों आप हमारे Facebook page online study point को अपने फेसबुक एप्लीकेशन से सर्च करके लाइक जरूर कर लें। वहाँ पे मैं डेली करंट अफेयर्स और इसके अलावा हैंड रिटन नोट शेयर करता हूँ, तो फटाफट लाइक कर लीजिए। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक पेज का भी लिंक मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतः विषय साइबर भौतिक प्रणालियों पर राष्ट्रीय मिशन को मंजूरी दे दी है। यह मिशन किस विभाग द्वारा लागू किया जाएगा? तो ये किया जाएगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, ऑप्शन डी। ठीक है, देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दोस्तों 6 दिसंबर को अंतः विषय साइबर भौतिक प्रणालियों पर राष्ट्रीय मिशन को मंजूरी दे दी है। यह मिशन साइबर भौतिक प्रणालियों से संबंधित प्रौद्योगिकियों की विभिन्न आवश्यकताओं को संबोधित करेगा। ये आपको बता दें दोस्तों कि यह मिशन विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा लागू किया जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो मिशन साइबर भौतिक प्रणाली है दोस्तों, सीपीएस एक तंत्र, इसे कंप्यूटर आधारित एल्गोरिथम द्वारा निर्धारित किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, इनमें से किसने एडमिरल कप नौकायन रिगाटा 2018 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी टीम इटली, ठीक है, ऑप्शन बी टीम इटली, ठीक है। आपको बता दें कि केरल में एडमिरल कप नौकायन रिगाटा 2018 का नौवां संस्करण संपन्न हुआ है और टीम इटली ने एडमिरल कप नौकायन रिगाटा 2018 जीत लिया है। टीम सिंगापुर दूसरे स्थान पर और टीम यूएसए तीसरे स्थान पर है, ठीक है। सेकंड नंबर पर थी टीम सिंगापुर और थर्ड नंबर पर टीम यूएसए, ठीक है। आपको बता दें कि एडमिरल कप रिगाटा भारतीय नौसेना अकादमी अकादमी द्वारा ये वार्षिक रूप से आयोजित एक प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय सैन्य नौकायन कार्यक्रम है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। तो इनमें से किसने एडमिरल कप नौकायन रिगाटा 2018 जीता है? ये जीत लिया दोस्तों टीम इटली ने, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट है। इसमें सेकंड नंबर पर सिंगापुर, थर्ड पर यूएसए है। क्वेश्चन सिक्स है दोस्तों, export import bank of India यानी एग्जिम बैंक ने दिसंबर 2018 में किस देश को 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है? तो ये दिया दोस्तों तंजानिया को, ठीक है, तंजानिया, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों export import bank of India जिसको एग्जिम बैंक कहते हैं शॉर्ट में, 6 दिसंबर को तंजानिया को 500 मिलियन डॉलर का ऋण दिया है, ठीक है, 500 मिलियन डॉलर का। इस ऋण राशि का उपयोग तंजानिया में जल आपूर्ति परियोजनाओं के लिए किया जाएगा, ठीक है। एग्जिम बैंक ने आपको बता दें दस मई दो हज़ार अठारह को तंजानिया सरकार के साथ ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। तंजानिया की राजधानी क्या है? डोडोमा, कैपिटल है डोडोमा है और इसकी मुद्रा है तंजानिया शिलिंग, ठीक है, तंजानिया शिलिंग इसकी करेंसी है, ठीक है। तो 500 मिलियन डॉलर का ऋण एग्जिम बैंक ने किसको दिया है? तंजानिया को।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस शहर में दिसंबर दो अठारह को एक फ्रेट विलेज को मंजूरी दे दी गई है? तो दे दी गई दोस्तों वाराणसी को, ठीक है, ऑप्शन सी वाराणसी। देखिए आपको बता दें कि शिपिंग मंत्रालय ने वाराणसी में एक फ्रेट विलेज को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि वाराणसी में पेशेवर रसद उद्योग बढ़ावा देगा। आपको बता दें कि इसे अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा विकसित किया गया है। अब ये फ्रेट विलेज क्या है? तो आपको बता दें कि फ्रेट विलेज वह है, निर्दिष्ट क्षेत्र है जहां परिवहन के विभिन्न साधनों, माल वितरण और अन्य रसद के लिए बड़े पैमाने पर सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। ठीक है, तो ये वाराणसी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट था दोस्तों, पूरे भारत में सशस्त्र बल ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी सात दिसंबर को। ठीक है, पूरे भारत में सशस्त्र बल ध्वज दिवस मनाया जाता है। इस दिन का मकसद है दोस्तों शहीदों के साथ साथ पुरुष और महिला सैनिकों को सम्मानित करना जो भारत की रक्षा के लिए सीमाओं पर बहादुरी से लड़ते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा। और आपको बता दें पूर्व सैनिक समुदाय के कल्याण और पुनर्वास के लिए भारत सरकार द्वारा सशस्त्र बल ध्वज दिवस कोष का गठन भी किया गया है। तो पूरे भारत में सशस्त्र बल ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? सात दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वाराणसी के बाद इनमें से कौन से शहर जलमार्गों के माध्यम से कंटेनर कार्गो प्राप्त करने वाला भारत का दूसरा शहर बन जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पटना। ठीक है, पटना। देखिए दोस्तों, वाराणसी के बाद पटना जल मार्गों के माध्यम से कंटेनर कार्गो प्राप्त करने वाला भारत का दूसरा शहर बन जाएगा और पहला वाराणसी। शिपिंग मंत्रालय के अनुसार गंगा नदी पर पटना में इसमें गया घाट जो टर्मिनल जो है दस दिसंबर दो हज़ार अठारह के बाद पेप्सिको और इमामी एग्रोटेक माल प्राप्त करेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। ठीक है, और आपको बता दें जल मार्ग विकास परियोजना के तहत वाराणसी में भारत का पहला बहु मॉडल जो टर्मिनल का उद्घाटन नवंबर दो हज़ार अठारह में हुआ था। ठीक है, तो पहला जो है वाराणसी में हुआ है, अब ये दूसरा जो है ये है पटना में, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, किस क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और जापान के बीच सहयोग एक जापान पर हस्ताक्षर किए गए थे? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है दोस्तों डाक। ठीक है, डाक। देखिए दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डाक क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और जापान के बीच सहयोग एक जापान को पूर्वव्यापी सहमति दी है और यह दोनों देशों के बीच डाक के क्षेत्र में सुधार और डाक सेवाओं में सहयोग स्थापित करेगा। ठीक है, और दोस्तों यह जो सहयोग एक जापान है विशिष्ट क्षेत्रों में आगे सहयोग को करने के लिए डाक सेवा वार्ता स्थापित करने में मदद करेगा। ठीक है, किस क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और जापान के बीच सहयोग एक जापान पर हस्ताक्षर किए गए थे? डाक, डाक। ठीक है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन इलेवेंथ है, नई दिल्ली में किस मंत्रालय को राष्ट्रीय महत्व के लिए स्कोच पुरस्कार 2018 दिया गया है? तो ये दिया गया है दोस्तों नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। ठीक है, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय। ठीक है, ये नई दिल्ली में राष्ट्रीय महत्व के लिए स्कोच पुरस्कार 2018 प्रदान किया गया है। बता दें कि मंत्रालय को यह पुरस्कार उसके उद्देश्य और देश में 73 गीगावाइट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता स्थापित करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए दिया गया है, ठीक है। और यह पुरस्कार सचिव नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय आनंद कुमार द्वारा प्राप्त किया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, नई दिल्ली में किस मंत्रालय को राष्ट्रीय महत्व के लिए स्कोच पुरस्कार दो अठारह दिया गया है? नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को, ठीक है। चलिए अब देख ले दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, विश्व मृदा दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? जिसका राइट आंसर था ऑप्शन डी पाँच दिसंबर को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या है। आज का सवाल है, किसे न्यू इंडिया इंश्योरेंस का सीएमडी नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दे रखे आप लोग जल्दी से जल्दी कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट। दोस्तों यदि आपने कल की current affairs की वीडियोस देखी तो आपको आंसर पता होगा। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे स्क्रीन में आके जरूर देख लें और आप डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियो जरूर देखा करें, हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी अपने दोस्तों के साथ। चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, क्योंकि आपके लिए ऐसी डेली वीडियोज़ मैं लेकर आता रहता हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।